Hello everyone, welcome to my video. मैं हूं twinkle. सो, आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करूंगी कुछ स्किन केयर टिप्स। एंड कुछ ही दिनों में दिवाली आ रहा है तो घर में भी बहुत ज़्यादा काम है और साथ ही साथ हम लोगों को अच्छा भी दिखना है। तो पार्लर जाने का भी टाइम नहीं है, तो मैंने सोचा कि घर में ही क्यों ना Facial किया जाए। तो आज मैं Facial करूँगी, तो मैंने सोचा आप लोगों के साथ भी शेयर कर देती हूँ। तो मैंने आज जो प्रोडक्ट यूज़ किया है वो है लोटस बोटानिकल्स का vitamin C skin brightening facial kit, जो कि आप लोगों की स्किन को अच्छे तरीके से ग्लो भी प्रोवाइड करेगा एंड साथ ही साथ स्किन कॉम्प्लेक्शन को ब्राइट भी करेगा। और ये बिल्कुल सिलिकॉन फ्री है एंड इसमें टोटल फाइव स्टेप है, तो आप लोग इजीली घर पे भी कर सकते हो। अगर आप लोगों के पास टाइम नहीं है पार्लर जाने का तो आप लोग आराम से ये वाला Facial किट से घर पे खुद से ही कर सकते हो। तो फर्स्ट स्टेप जो है वो है फेस क्लींजर कम टोनर। तो ये जो है मेनली हमारे जो फेस पे डर्ट इम्प्योरिटीज़ हो जाते हैं उसको क्लीन करने में हेल्प करता है एंड जो भी पोर्स है ओपन पोर्स उसको लाइट लाइट करता है एंड स्किन को फ्रेश एंड रेजुवेनेट बनाता है। सो, उसको थोड़ा लेके फुल फेस एंड नेक पे अप्लाई करना है एंड सर्कुलर मोशन पे अच्छी तरीके से मसाज करके एक दो मिनट तक उसके बाद कॉटन पैड की हेल्प से अच्छी तरीके से उसको क्लीन कर लेना है। एंड उसके बाद मैं सेकंड स्टेप यूज़ कर रही हूँ। सेकंड स्टेप में मैंने यूज़ किया है फेस स्क्रब। तो ये जो है जो भी हमारा स्किन है उसको एक्सफोलिएट करने में बहुत ज़्यादा हेल्प करता है। जो भी डेड सेल्स है स्किन पे उसको भी रिमूव रिमूव करता है। जो ब्लैक हेड्स है, जो वाइट हेड्स हो जाते हैं उसको भी बहुत अच्छे तरीके से रिमूव करने में हेल्प करता है। तो इसको अप्लाई करने का तरीका ये होता है कि हम लोगों को लेना है, क्योंकि इसमें छोटे-छोटे पार्टिकल्स होते हैं और बहुत ज़्यादा रब नहीं करना है स्किन पे, एकदम जेंटली हम लोगों को ईजी ईजी वे में हम लोगों को इसको अच्छी तरीके से तीन से चार मिनट तक मसाज करना है सर्कुलर मोशन में ही एंड उसके बाद अच्छी तरीके से उसको भी क्लीन कर लेना है। उसके बाद हम लोग यूज़ कर रहे हैं स्टेप नंबर थ्री जो कि है फेस मसाज क्रीम। एंड ये जो है मेनली स्किन को हाइड्रेट एंड रेजुवेनेट करने में हेल्प करता है और साथ ही साथ स्किन को डीप नरिशमेंट भी प्रोवाइड करता है और साथ ही साथ इंस्टेंट रेडिएंट ग्लो भी प्रोवाइड करता है। तो जब भी हम लोग फेस क्रीम यूज़ कर रहे हैं तो हम लोगों को ये ध्यान में रखना है कि थोड़ा थोड़ा वाटर साथ में लेके अच्छी तरीके से circular motion and upward motion में टेन टू फिफ्टीन मिनट तक मसाज करना है। एंड जब भी हम लोग मसाज करेंगे हमेशा अपवर्ड मोशन में ही करेंगे। उसके बाद क्रीम को टेन टू फिफ्टीन मिनट्स के लिए मसाज करके अच्छी तरीके से क्लीन कर लेना है।
तो उसके बाद हम लोग यूज़ करेंगे स्टेप नंबर फोर जो कि है face mask. And face mask जो है वो बेसिकली हमारा जो स्किन है उसको स्मूथ बनाने में हेल्प करता है और जो भी पफीनेस हो जाता है फेस पे तो उसको भी रिड्यूस करने में हेल्प करता है। तो इसको यूज़ करने का तरीका यह है कि हाथ से अच्छी तरीके से इवनली पूरे फेस पे लगा लेना है एंड उसको छोड़ देना है ड्राई होने के लिए अराउंड 15 टू 20 मिनट्स के लिए। मैंने 20 मिनट्स रखा था, उसके बाद ये पूरा ड्राई हो गया था। उसके बाद मैंने हल्का थोड़ा वाटर लेके इसको मसाज करके देन उसके बाद क्लीन कर लिया था। उसके बाद मैं यहाँ पे यूज़ कर रही हूँ स्टेप नंबर फाइव जो कि है face serum and four to five drops लेके अच्छी तरीके से दो से तीन मिनट के लिए सर्कुलर मोशन पे जेंटली मसाज कर लेंगे फेस पे और उसको रिमूव नहीं करना है, उसको ऐसे ही छोड़ देना है। तो वीडियो कैसा लगा एंड रिज़ल्ट आपके सामने ही है, पहले कैसा लग रहा था स्किन और अभी कैसा लग रहा है आप लोग देख ही सकते हो। मुझे तो रिज़ल्ट काफ़ी अच्छा लगा, आप लोग भी ये वाला प्रोडक्ट यूज़ कर सकते हो। एंड अगर वीडियो आप लोगों के लिए हेल्पफुल रहा हो तो आप लोग कमेंट्स में बता दीजिएगा एंड लाइक कमेंट शेयर कर दीजिएगा मेरे वीडियो को अपने फैमिली एंड फ्रेंड्स के साथ। तो मिलते हैं मेरे नेक्स्ट वीडियो पे, तब तक के लिए स्टे ट्यून, बाय।